Hello friends, welcome to Knowledge World Express. Fillet command use करने के लिए आप सिंपल एफ टाइप करेंगे और एंटर प्रेस कर देंगे, या कि मॉडिफाई टूल बार के अंदर यहाँ पर आप देख सकते हैं फिलेट कमांड सेलेक्ट कर देंगे। जैसे ही फिलेट कमांड सेलेक्ट कर देंगे तो इसके पश्चात हमें रेडियस देना है। जैसा कि आप यहाँ पे कमांड लाइन में देख रहे हैं कि रेडियस का ऑप्शन आ रहा है, तो हम रेडियस सेलेक्ट कर देंगे। अब मान लीजिए हमने रेडियस थ्री दे दी इसमें और इंटर प्रेस कर देना, जो भी रेडियस हमें देना है। इसके पश्चात हमें पहली लाइन सेलेक्ट करना है, जिस लाइन में फिलेट देना है और जिस लाइन के बीच में फिलेट देना है, दोनों लाइन, पहले फर्स्ट लाइन फिर सेकंड लाइन। आप देख पा रहे हैं दोनों लाइन के बीच में ये एक फिलेट कमांड यूज़ हो गया। अब मान लीजिए हमें इस फिलेट पोर्शन को ट्रिम नहीं करना, जैसे आप और इसका ओरिजिनल शेप भी हम रखना चाहते हैं, तो इसके लिए सिंपली वही फिलेट कमांड जाएंगे, रेडियस देंगे, रेडियस मान लीजिए हमने फोर दे दी, एंटर प्रेस कर दिया। यहाँ पर आप ट्रिम ऑप्शन देख रहे हैं, इसमें अभी ट्रिम बाय डिफ़ॉल्ट सेलेक्ट है, हम नो ट्रिम कर देते हैं। इसके बाद फर्स्ट ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करेंगे, सेकंड ऑब्जेक्ट, देखिए फिलेट भी हो गया और ओरिजिनल ऑब्जेक्ट ट्रिम नहीं हुआ है। जनरली ट्रिम उपयोग कर लेना चाहिए। इसके पश्चात दूसरा ऑप्शन हमारा फिर से है, फिलेट में जाएंगे। आप देख पा रहे हैं इसमें ट्रिम में हमने तो ट्रिम कर दिया है पहले। अब polyline, तो हम polyline सेलेक्ट कर देते हैं। इसके पश्चात रेडियस सेलेक्ट करते हैं। मान लीजिए हमने फोर रेडियस दे दिया, इंटर प्रेस कर दिया। polyline का फ़र्क यहाँ पर आता है, जैसे हमने यही ऑब्जेक्ट polyline से बनाया है तो हमने ये देखिए सभी पॉइंट जहाँ जहाँ पॉसिबल है वहाँ वहाँ छः रेडियस का फिलेट हो गया। ये थोड़ा मैं रेडियस थोड़ा कम कर देता हूँ, मान लीजिए टू कर देता हूँ ताकि विजिबल हो सके प्रॉपर तरीके से। अब आप सेलेक्ट करें, देखिए हर एक कॉर्नर, क्योंकि ये ऑब्जेक्ट हमने polyline से बनाया है तो हर एक कॉर्नर इसका फिलेट हो गया है with radius of two. Actually polyline और लाइन में डिफरेंस आपको पता है, जैसे हमने इसको लाइन से बनाया है तो सभी लाइनें अलग अलग हैं। ये देखिए एक बार सेलेक्ट करने में नहीं होती, और ये polyline से बनाया है, एक बार में पूरा ऑब्जेक्ट सेलेक्ट हो जा रहा है। तो इस तरह ये polyline से बना हुआ। तो polyline में हम फिलेट कमांड यूज़ करेंगे तो सभी कॉर्नर में एक बार में ही पूरा फिलेट कमांड यूज़ हो जाएगा। इस तरह फिलेट कमांड का उपयोग करते हैं। एक और ऑप्शन है मल्टीपल का ऑप्शन, तो हम सिंपल मल्टीपल सेलेक्ट कर देंगे। मल्टीपल सेलेक्ट हो गया, हम रेडियस देंगे। मान लीजिए हमने टू रेडियस दी, टू करके एंटर प्रेस कर दिया। अब मल्टीपल हमारा ऑलरेडी सिलेक्टेड है तो हमें पहला ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करेंगे, दूसरा ऑब्जेक्ट देखिए फिलेट हो गया। अब देखिए कमांड अभी भी एक्टिव है विथ टू रेडियस। अब हम दूसरे जो भी पॉइंट में पहला ऑब्जेक्ट दूसरा ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करेंगे उसमें फिर से टू रेडियस का फिलेट हो जाएगा। कहीं पर भी हम यूज़ करते हैं। मल्टीपल का मतलब same command same fillet radius के अगेंस्ट में हम कहीं पर भी उसको यूज़ कर सकते हैं बार बार। इस तरह हम फिलेट कमांड का यूज़ कर सकते हैं। Thanks for watching. कोई डाउट हो प्लीज़ कमेंट करें।